आप लोगों के लिए Macbook Pro 2019 13.3 इंच तो आज आप ये वीडियो देखते रहिए मैं करूंगा इसकी अन्बॉक्सिंग और मैं बताऊंगा मेरा एक्सपीरियंस कैसा है विद तन्यू सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा लेटेस्ट एक मकसाला देखने के लिए सब्सक्राइब कर लेते हैं जो सबसे पहले चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा जो की कलर मैचिंग अब इसको कर लेते हैं हीरा आफल को देखना को चीज़ मिलती है वह मैक बूप प्रो और इसको मैं कर लेता हूँ साइट में और है इसको बज tęखने को मिलता है सबसे पहले वह है अज हम उपन उपन करता हूं एल है कि यह आगए है सबसे पहले मैपग प्रो और कुछ Apple Stickers यह कोई पड़ता तो है नहीं इसको कर देते हैं साइट में और इसके बाद हम देखते हैं 61 वाट का Apple USB Type-C to USB Type-C charging cable देखने को मिल जाता है और यह पीछे USB Type-C Apple logo और basic charger इसको साइट कर देते हैं साथ में आपको देखने को मिल जाता है lightning cable lightning to lightning end to end okay so यह था box का content और अब मैं आपको दिखाता हूं इसकी actual के Apple का MacBook Pro दिखता कैसा है unwrap कर लेते हैं और यह सबसे पहले हम देख लेते unwrap करके काफी तिन हैं और सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है space gray color और साथ में Apple logo देखने को मिल जाता है बैक में अगर देखें तो कुछ नहीं है aluminum का बना हुआ है और sights में अगर आप देखें तो आपको USB Type-C ports देखने को मिल जाते हैं front में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है लेकिन ये cut-out देखने को मिलता है जिससे आप इसको open कर पाएंगे और अगर हम back की बात करें कुछ भी नहीं है और काफी thin है और काफी slim profile है और मैं अब आपको इसको दूसरे side से दिखाता हूं कि कैसा लगता है और देखते हैं कि अंदर से कैसा दिख रहा है और ये पहले ही से start हो गया है सिर्फ मैंने इसकी lid open की थी so friends इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा 2.4 GHz का प्रोसेसर जो कि है quad core i5 साथ में आपको देखने को मिल जाएगा इसके अंदर 512 GB SSD touch bar आपको देखने को मिल जाएगा इसके अंदर fingerprint sensor है इसके अंदर two tone retina display है और साथ में इसमें आपको white color gamut देखने को मिल जाएगा साथ में आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा थंदर बोल्ट जिसको आप यूज का सकते हैं कोई भी preference connect करने के लिए तो friends यह था quick look इसके अंदर new keyboard है जो कि पहले keyboard से काफी better है सो यह थी इसकी first unboxing और first look मैं उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो पसंद आई होगी और आगर आपको इस वीडियो पसंद आई तो please like कर दिजेगा वीडियो को शेर कर दिजेगा अपने friends में मैं इसका full review जल्दी लेकर आउंगा channel पर so stay tuned